तुम्हारा लहजा बता रहा है, तुम्हारी दौलत नई नई है। देखिए आज मेरा जन्मदिन भी है तो आज अपने हाँ।
दिन की आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ।
बहुत धन्यवाद। और बुलंदियों पे जाना कोई बड़ी बात नहीं, बुलंदियों पे ठहरना कमाल होता है।
और आज रात, आज की शाम काफी बेहतर शाम होने वाली। कुमार सत्यम भाई हमारे साथ कैसे हैं भैया?
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा हूँ, आप कैसे हैं?
अब ये दौलत नई नहीं है, हम चाहेंगे दो लाइन हमारे दर्शकों को आप गुनगुना के थोड़ा सुना दें।
ठीक है। खामोश लब हैं झुकी हैं पलकें, दिलों में उल्फत नई नई है। नजर नजर में गुजरना कमाल होता है, नजर नजर से उतरना कमाल होता है। कि मेरे बाद गज़ल को एक अलग ही मोड़ आया गज़ल में। जिस
हम बिहार में हैं और सोनपुर मेला घूम रहे हैं, लगातार एक से बढ़कर एक तस्वीरें दिखा रहे हैं। और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए कुमार सत्यम हैं। लगातार बड़े-बड़े मंचों पे जाते हैं और अपनी आवाज को लेकर हमेशा से चर्चा में बने रहते हैं। और आज रात, आज की शाम काफी बेहतर शाम होने वाली। कुमार सत्यम भाई हमारे साथ कैसे हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा हूँ, आप कैसे हैं?
बहुत अच्छा है। काफी दर्शक आपका बाहर इंतजार कर
प्यार है उनका और माँ सरस्वती की कृपा है। ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि वो मेरा इंतज़ार कर रहे हैं और मुझे सुनने के लिए बेकरार है।
कई बड़ों मंचों पे आप जाते हैं, आपको सम्मानित किया जाता है। और आज की शाम काफी सुंदर शाम होने वाली है। आ, यहाँ जो मेला लगा हुआ काफी सोनपुर मेला है, काफी चर्चित मेला है। इससे पहले भी इस मंच पे आप आए हुए थे, पहली पहली दफा?
आ, इस मंच पे आया हूँ, लेकिन एक किसी धार्मिक कार्यक्रम में आया था, लेकिन महोत्सव में पहली बार आया हूँ। और सबसे बड़े सौभाग्य की बात है कि आज मेरा जन्मदिन भी है, तो आज अपने हाँ।
दिन की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।
बहुत धन्यवाद। और अपने जन्मदिन के दिन बाबा हरिहरनाथ की धरती पे परफॉर्म करना एक अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है, तो बड़ी कृपा है महादेव की कि जो मैं परफॉर्म कर रहा हूँ आज।
देव की कृपा है, काफी आपका सब कुछ बहुत अच्छा रहता है। तो क्या जन्मदिन को नहीं सेलिब्रेट कर रहे हैं?
एक आर्टिस्ट के लिए अगर मंच पे वो गा रहा है तो उससे बड़ा सेलिब्रेशन बर्थडे का कुछ नहीं हो सकता है। तो ये
क्या मंच पे ही कुछ यादगार पल कहें?
देखते हैं अब कुछ ना कुछ तो माँ सरस्वती की कृपा हुई तो जरूर होगा।
काफी कुछ हो सकता।
बिल्कुल, बहुत कुछ हो सकता
जिस दौर में हम लोग चल रहे हैं और जिस दौर में गाने सुन रहे हैं, जहां वायरल का एक अंबार लगा हुआ है, भोजपुरी गाने को भी सुना जा रहा है, हिंदी गाने को भी सुना जा रहा है, लेकिन कुमार सत्यम के भी गाने को लोग बहुत प्यार करते हैं। कई गाने आपके हैं जिसे आप गुनगुनाते हैं, गाते हैं बड़े-बड़े मंचों पे। कैसे देखते हैं उन चीजों को आप, कैसे?
देखिए, वायरल होना एक अलग चीज़ है और कहते हैं ना कि नज़र नज़र में गुजरना कमाल होता है, नज़र नज़र से उतरना कमाल होता है, और बुलंदियों पे जाना कोई बड़ी बात नहीं, बुलंदियों पे ठहरना कमाल होता है, है ना? तो वो वायरल होना एक चीज़ है और एक होता है कि आप अपनी ऊंचाइयों पे बने हुए हैं, है ना? वो तभी हो सकता है जब आप आसमान में उड़ रहे हो और आपके पैर ज़मीन पे हों।
और आपकी मेहनत, आपने अपने सब्जेक्ट पे कितना मेहनत किया है, कितनी पढ़ाई की है, कितने गुरुजनों से सीखा है, ये आपको परमानेंटली बनाए रखता है मंच पे। जी।
जब आप पहले गाते थे तब में और अब में कितना कुछ बदल गया, क्या लगता है? क्या बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है या सब कुछ वही है?
नहीं, बिल्कुल चेंज तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ अ, ईश्वर की बड़ी कृपा हुई मेरे पे कि गज़ल अ, मेरे से पहले भी लोग गा रहे थे और लोग सुन रहे थे, लेकिन ये लोगों का प्यार है और ईश्वर की कृपा है कि मेरे बाद गज़ल को एक अलग ही प- मोड़ आया गज़ल में, जिसकी वजह से युवा जनरेशन आज की प्रेरित हुई गज़ल सुनने के लिए और सुन रही है और अपना आशीर्वाद दे रही है मुझे।
आप गज़ल गाते हैं बड़े बड़े मंचों पे, जो आपको प्यार से नहीं मिलता है। आपका एक लाइन है, अब ये दौलत नई नहीं है। हम चाहेंगे दो लाइन हमारे दर्शकों को आप गुनगुना के थोड़ा सुना दें।
ठीक है। जो खानदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना, तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नई नई है, खामोश लब हैं झुकी हैं पलकें, दिलों में उल्फत नई नई।